गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, how are you? आप सभी लोग कैसे हो? हम समझ रहे हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, पढ़ाई लिखाई अच्छे से चल रही होगी। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं किसके बारे में, can matter change its state. क्या Matter अपना स्टेट बदल सकते हैं? क्या Matter अपना स्टेट बदल सकते हैं? और बदल सकते हैं तो कैसे बदल सकते हैं और किस किस तरीके से बदल सकते हैं? Effect of temperature and pressure, temperature और प्रेशर का क्या प्रभाव पड़ेगा जब Matter अपने स्टेट को बदलेगा। ठीक है, तो हमने आपको बताया है कि there are five state of matters, पांच स्टेट ऑफ Matter होते हैं, लेकिन आपको स्टडी के लिए किन को रखना है, केवल तीन को रखना है। और वो कौन तीन होंगे? ये है हमारा सॉलिड, और उसके बाद हमारा क्या है, लिक्विड, और उसके बाद हमारा क्या है, गैस। क्या है, सॉलिड, लिक्विड, गैस। इन तीन चीज़ों को हम स्टडी के लिए रखेंगे। Can matter change its state, क्या अपने स्टेट को, अपनी अवस्था को Matter चेंज कर सकते हैं? तो यस, Matter अपने स्टेट को चेंज कर सकते हैं। क्या Matter अपने स्टेट को चेंज कर सकते हैं? कैसे चेंज कर सकते हैं, ऐसे आप समझिए। ये हमारे पास क्या है, यहाँ पर है, साइड में इधर बना दे रहे हैं। ये हमारे पास क्या है, सॉलिड है। क्या है, सॉलिड है। अगर हम क्या करें, सॉलिड को, सॉलिड को अगर हीट कर रहे हैं, टेम्परेचर दे रहे हैं, तो हमारा क्या बन जाएगा, लिक्विड बन जाएगा। क्या बन जाएगा, लिक्विड बन जाएगा। लिक्विड को फिर टेम्परेचर देंगे तो क्या बन जाएगा, गैस बन जाएगा। क्या बन जाएगा, गैस बन जाएगा। ठीक, और सॉलिड को हम टेम्परेचर दे के डायरेक्ट हम क्या बना सकते हैं, गैस बना सकते हैं। ठीक, ये हमारे पास कुछ है, इस तरीके का डायग्राम है। ठीक, अब इसको समझिए ध्यान से। सॉलिड को अगर हम क्या दें, टेम्परेचर इंक्रीज करें, क्या करें, टेम्परेचर इंक्रीज करें तो क्या बन जाएगा, लिक्विड बन जाएगा। क्या बन जाएगा, लिक्विड बन जाएगा। लिक्विड का टेम्परेचर इंक्रीज करें तो गैस बन जाएगा। क्या बन जाएगा, गैस बन जाएगा। सॉलिड का टेम्परेचर बढ़ाए तो क्या बन जाएगा, गैस बन जाएगा। क्या बन जाएगा, गैस बन जाएगा। ठीक है, अगर हम गैस को क्या करें, कूल करें तो सॉलिड बन जाएगा। गैस को कूल करें तो क्या बन जाएगा, लिक्विड बन जाएगा। लिक्विड को कूल करें तो क्या बन जाएगा, सॉलिड बन जाएगा। क्या बन जाएगा, सॉलिड बन जाएगा। ये हमारे पास क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अब इसी को हम क्या करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। क्या, इसी को हम क्या करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। तो पहला हेडिंग है यहाँ पर क्या होगा, पहला हेडिंग होगा मेल्टिंग। क्या मेल्टिंग क्या चीज होती है, क्या मेल्टिंग क्या चीज होती है, इसको आप समझेंगे। मेल्टिंग क्या चीज होती है। ठीक, जब हम क्या करते हैं, जब हम किसी सॉलिड का टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, सॉलिड लिक्विड स्टेट में बदलता है, तो इस चीज को हम मेल्टिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, मेल्टिंग कहते हैं। When we increase the temperature of any solid, solid change in liquid state, this is known as the melting.
अब ऐसे समझो हमारे पास क्या है, आइस है। क्या है हमारे पास? आइस है। आइस मतलब बर्फ है। क्या है? बर्फ है। इसका टेम्परेचर हम क्या कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं। तो अगर हम इसका टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं तो क्या बन जाएगा? आइस। आइस हमारा बन जाएगा लिक्विड वाटर। क्या बन जाएगा? Liquid water. ध्यान से समझेंगे, जो हमारा बर्फ है पिघल कर पानी बन गया। क्या? बर्फ हमारा पिघल कर पानी बन गया। तो क्या कहते हैं मेल्टिंग क्या चीज़ है? मेल्टिंग इज ए प्रोसेस। क्या? Melting is a process in which any solid convert into liquid state. क्या? Any solid in convert into liquid state. यानी कि मेल्टिंग एक तरीका है, क्या है? एक प्रोसेस है जिसके तहत जो है कोई सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होता है। क्या मेल्टिंग एक तरीका है, एक प्रोसेस है, एक प्रक्रिया है जिसके तहत कोई लिक्विड क्या हो, कोई सॉलिड क्या होता है, लिक्विड में कन्वर्ट होता है। तो हम इसको समझाएं क्या है। अब इसमें अगर आपको लिखना है तो आप क्या लिखेंगे? मेल्टिंग इज ए प्रोसेस। क्या? Melting is a process. Melting एक प्रक्रिया है। क्या है? मेल्टिंग इज ए प्रोसेस। क्या है? Is a process. Melting is a process in which, एक प्रोसेस है in which, in which solid change into liquid. क्या? सिंपल सा डिफिनीशन हम बता रहे हैं, सॉलिड चेंज इनटू लिक्विड। क्या? सॉलिड चेंज इनटू लिक्विड। क्या? सॉलिड चेंज इनटू लिक्विड। ध्यान से समझेंगे क्या है solid change into liquid. Melting is a process in which solid change into liquid. Melting एक प्रोसेस है जिसमें सॉलिड क्या होता है, चेंज हो जाता है लिक्विड का। अगर हम एग्जांपल दें, क्या अगर हम एग्जांपल दें तो जैसे आइस चेंज इनटू वाटर। क्या है? Ice change into water. Ice क्या होता है? चेंज इनटू वाटर। क्या होता है? Change into water. ध्यान से समझेंगे और थोड़ा थोड़ा ग्रामर भी जानते रहेंगे। आइस चेंज इनटू वाटर, अगर फिजिकल स्टेट चेंज होता है तो यहाँ हम क्या लिखते हैं? इनटू लिखते हैं। क्या लिखते हैं? इनटू लिखते हैं। आप अगर ग्रामरली बात करेंगे तो ice change, ice change in water, ये क्या होगा? ये सेंटेंस गलत होगा। क्या? ये सेंटेंस गलत होगा। आइस चेंज इनटू वाटर, अगर फिजिकल स्टेट चेंज होता है तो इन नहीं आता है, इनटू आता है। क्या आता है? इनटू आता है। ठीक, फिलहाल अगर आप ऐसी छोटी मोटी गलतियां करते हैं तो कोई बात नहीं है, वो आपकी क्षम्य है, लेकिन हम आपको बता दे रहे हैं क्योंकि हमारे पास ये जो है नॉलेज है तो आपको देना ज़रूरी है। ठीक, अगर किसी फिजिकल स्टेट चेंज होता है तो क्या होता है, वहाँ पर इन नहीं लिखा जाता, आइस चेंज इन वाटर नहीं, ये सेंटेंस गलत है, आइस चेंज इनटू वाटर रहेगा। ठीक, इसके बाद हम आपको बताएं ये हमारा क्या होगा, फिजिकल स्टेट। अगर ये किसी में एक चीज, एक और वर्ड आता है उसका नाम होता है फ्यूजन। क्या होता है, फ्यूजन। ध्यान से समझेंगे फ्यूजन क्या चीज होती है। क्या फ्यूजन, मेल्टिंग तो आपके समझ में आ गया, एक वर्ड आता है मेल्टिंग जैसा है, ये क्या है, फ्यूजन है। क्या है, फ्यूजन है, या F U S I O N, fusion. Fusion क्या चीज होता है, देखो फ्यूजन में भी क्या होता है, सॉलिड क्या करता है, लिक्विड में कन्वर्ट होता है। यहाँ देखो ये जो है मेल्टिंग है, क्या है, मेल्टिंग है, और यहाँ पर मेल्टिंग में क्या हो रहा है, सॉलिड क्या हो जा रहा है, लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है। अब फ्यूजन भी एक प्रोसेस है जिसमें सॉलिड क्या होता है, जिसमें सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होता है। क्या, सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होता है। लेकिन दोनों में फ्यूजन और मेल्टिंग में क्या होता है, डिफरेंस होता है। क्या होता है, फ्यूजन और मेल्टिंग में डिफरेंस होता है। फ्यूजन क्या है, मेल्टिंग क्या है। मेल्टिंग में जैसे ही मेल्ट होगा एकदम लिक्विड पतला सा एकदम लिक्विड हो जाएगा, जैसे आइस है तुरंत वाटर में हो गया। फ्यूजन में होता क्या है कि जैसे गुड़ है, क्या है आपके पास गुड़ है, वो डायरेक्ट पतला नहीं होगा, पहले हीट करेंगे तो एक मोटा सा वो क्या होगा, मोटा सा सॉलिड की तरह बनेगा, उसके बाद धीरे धीरे क्या आएगा, लिक्विड में आएगा। क्या आएगा, धीरे धीरे लिक्विड में आएगा। तो the process in which solid change in liquid है, क्या, the process in which any solid change in liquid by the gradual decrease, by या फिर धीरे धीरे करते हैं या ग्रेजुअली, क्या gradually change in the liquid, तो इसको हम बोलते हैं फ्यूजन। फ्यूजन का मतलब होता है पिघलना, एक तरह से क्या होता है, पिघलना, यानी धीरे धीरे क्या होगा, क्या ग्रेजुअल डिक्रीज होगा, solid gradual decrease in liquid. Fusion क्या होता है, और इसमें तुरंत डायरेक्ट गर्म किए बाईस को तुरंत पानी में एकदम पानी पानी हो गया, ठीक। लेकिन फ्यूजन में क्या होता है, ग्रेजुअल चेंज होता है। क्या, ग्रेजुअल, धीरे धीरे होता है, पहले मोटा गाढ़ा लिक्विड बनेगा, फिर धीरे धीरे पतला लिक्विड बनेगा। ये हमारा क्या होता है, फ्यूजन, ठीक है। फ्यूजन भी एक प्रोसेस है जिसमें हमारा क्या होता है, सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होता है, बट क्या होता है, gradual decrease in solid liquid, ठीक है। दिस इज ए प्रोसेस, ये क्या है, this is a process, this is a process, यह एक प्रक्रिया है इन विच क्या है, in which solid change in liquid, ध्यान से समझिए, solid change in, solid change in liquid, क्या, solid change in liquid, in liquid, solid change in liquid by gradual decrease या फिर by slowly स्लोली या फिर विथ the transition state, या फिर एक ट्रांजिशन स्टेट को फॉलो करते हैं, वही चीज़ है, ठीक है। बाय स्लोली ऐसे कर सकते हैं, यहाँ पर डायरेक्ट हो जाता है। तो ये क्या था हमारा, क्या था, एक प्रोसेस था जैसे हम सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। अगर हम सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करते हैं तो इस प्रोसेस में टेम्परेचर और प्रेशर का क्या रोल होगा, ठीक है, ध्यान से समझेंगे। जब सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होगा तो टेम्परेचर और प्रेशर का क्या रोल होगा, क्या क्या रोल होगा, तो टेम्परेचर का क्या रोल होगा, टेम्परेचर जैसे जैसे इंक्रीज करेंगे वैसे वैसे सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होगा, यानी कि टेम्परेचर जितना इंक्रीज करेंगे उतना हमारा सॉलिड लिक्विड में बदलता जाएगा। और उसके बाद जो हमारा प्रेशर है, प्रेशर का कोई इफेक्ट नहीं होगा। क्या होगा, प्रेशर का कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो ऐसे आप कहेंगे टेम्परेचर का इफेक्ट की बात करेंगे, आप कहेंगे as temperature increases, as temperature increases solid is जो है इंक्रीजेज इनटू लिक्विड स्टेट, यानी कि टेम्परेचर जैसे जैसे हम बढ़ाएँगे वैसे वैसे सॉलिड आसानी से लिक्विड में कन्वर्ट होगा। अगर हम बात करें प्रेशर की तो प्रेशर का कोई प्रभाव नहीं होता है। थोड़ा सा हम हटेंगे, आप इसको नोट करेंगे, इसके आगे हम एक्सप्लेन करेंगे। अब हम बात करते हैं दूसरे प्रोसेस की। पहला हो गया सॉलिड टू लिक्विड, दूसरा लिक्विड टू गैस। क्या, liquid to gas. Liquid to gas मतलब क्या होता है, जब हमारा क्या होता है लिक्विड गैस फॉर्म में बदलता है, यानी लिक्विड स्टेट गैसियस स्टेट में बदलता है। क्या होता है, लिक्विड स्टेट गैसियस स्टेट में बदलता है। तो ये हमारा क्या होता है, ये हमारा होता है इवेपोरेशन। क्या होता है, इवेपोरेशन। इसमें भी दो टर्म आते हैं, एक होता है इवेपोरेशन, एक होता है वेपराइजेशन। क्या होते हैं, इवेपोरेशन एंड वेपराइजेशन, ठीक है। तो अभी आप हेडिंग डालेंगे क्या, इवेपोरेशन। क्या डालेंगे, इवेपोरेशन। इवेपोरेशन क्या चीज है, ध्यान से समझो। इवेपोरेशन क्या है, जैसे जैसे हमारा क्या है टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे लिक्विड क्या हो जाएगा, गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। यही प्रोसेस क्या होता है, इवेपोरेशन होता है। क्या होता है, इवेपोरेशन होता है, ठीक है। क्या इवेपोरेशन इज ए प्रोसेस, यह भी क्या है, दिस इज ए प्रोसेस। क्या है, this is a is a process, यह एक प्रोसेस है, एक प्रक्रिया है। प्रोसेस इन विच क्या है, in which liquid change into gaseous state. क्या, in which liquid change into gas, क्या चेंज इनटू गैस। क्या है? Change into gas. Change in gas नहीं रहेगा बेटा, चेंज इनटू गैस रहेगा, इसको ध्यान देंगे, ठीक है। ग्रामरिकली मिस्टेक भी ज़्यादा करने की कोशिश नहीं करें तो ज़्यादा बेहतर है। चीज़ों को जितने अच्छे से समझे उतनी अच्छी बात है, ठीक है। अगर कभी आपसे पूछा जाए कि वैसे जो इनटू और इन है, और इसके अगर हम बात करें तो ये दोनों क्या होते हैं, इनटू और इन, इनटू और इन ये क्या होते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ोगे तो दोनों क्या है, ये प्रीपोजिशन है। क्या है? प्रीपोजिशन है। ध्यान से समझेंगे क्या है, दोनों प्रीपोजिशन है। और ये स-, ये नाउन है, नाउन के पहले हमारे प्रीपोजिशंस आते हैं, तो ये थोड़ा सा आप लोग जानते रहेंगे। तो यहाँ पर इन नहीं आएगा, इनटू आएगा, ठीक। आप ध्यान देंगे ये हमारा क्या है, प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन किसके लिए आता है, नाउन के लिए आता है। नाउन से पहले हमारा प्रीपोजिशन रहेगा, ठीक है। ये क्या है, evaporation of this process in which liquid change into gas. वह प्रोसेस जिसमें लिक्विड क्या होता है, गैस में कन्वर्ट होता है, वही हमारा क्या कहलाता है, इवेपोरेशन होता है। और आपसे पूछा जाए कि the temperature at which the evaporation occur, वह तापमान क्या है जिस पर इवेपोरेशन होता है, तो ऐसा कोई फिक्स टेम्परेचर नहीं है कि जिस पर इवेपोरेशन हो। इवेपोरेशन हर एक टेम्परेचर पर होता है, इवन दो जीरो डिग्री सेल्सियस पर भी इवेपोरेशन होता है। आपने आइस को देखा होगा, वहाँ पर धुआँ धुआँ निकलता है। क्या धुआँ धुआँ निकलता है? ठंडी के दिनों में आपने इवेपोरेशन देखा होगा, और गर्मी के दिनों में बल्कि आपको इवेपोरेशन नहीं दिखता है। तो आपको बता दें इवेपोरेशन हर एक टेम्परेचर पर होता है। क्या होता है? हर एक टेम्परेचर पर होता है। इवेपोरेशन का मतलब है कि एक प्रक्रिया, एक प्रक्रिया जिसमें क्या होता है, लिक्विड गैस में बदलता है, वही क्या होता है, इवेपोरेशन होता है। अगला एक वर्ड आता है वेपोराइजेशंस। क्या आता है? वेपोराइजेशंस। ध्यान से समझेंगे क्या है ये हमारा वेपोराइजेशन। वेपोराइजेशन जिस तरह हमारा मेल्टिंग और फ्यूजन था, उसी तरह हमारे पास जो है वेपोराइजेशंस भी है। वेपोराइजेशंस भी एक प्रोसेस है जिसमें लिक्विड क्या होता है, गैस में बदलता है। क्या है? वेपोराइजेशंस भी एक प्रोसेस है जिसमें हमारा लिक्विड क्या है, गैस में बदलता है। क्या है? Vaporization is also a process in which liquid convert into gas. क्या है? अब कहोगे कि आखिर इवेपोरेशन और वेपोराइजेशन में अंतर क्या है, जब दोनों क्या करते हैं, लिक्विड को क्या करते हैं, गैस में बदलते हैं। हाँ अंतर है। क्या अंतर है? इवेपोरेशन किसी भी टेम्परेचर पर अगर क्या होता है, किसी भी टेम्परेचर पर अगर हमारा जो लिक्विड है गैस में कन्वर्ट हो रहा है तो इवेपोरेशन होगा। लेकिन किसी लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट जो है, अगर वह अपने बॉइलिंग पॉइंट पर क्या हो रहा है, गैस में बदल रहा है, तो उसको बोलते हैं वेपराइजेशंस। जैसे अगर 40 डिग्री सेल्सियस पर वाटर क्या बन रहा है, वेपर बन रहा है, गैस बन रहा है, तो वो प्रोसेस क्या कहला जाएगा, वो इवेपोरेशन कहलाएगा। लेकिन अगर 100 डिग्री सेल्सियस पर वाटर क्या हो रहा है, वेपर में बदल रहा है, गैस में बदल रहा है, तो वो क्या होगा, वेपराइजेशन। क्या होगा, वेपराइजेशन। अपने बॉइलिंग पॉइंट पर अगर लिक्विड गैस में बदल रहा है तो वह क्या होता है, वेपराइजेशन होता है। क्या होता है, वेपराइजेशन होता है। A temperature at which any liquid change into, या फिर ऐसे कह सकते हो, डायरेक्ट इसको शॉर्टकट लिखो, एट द बॉइलिंग पॉइंट। क्या, at the boiling point when liquid change into the gaseous state, this is known as the vaporisation. क्या अपने बॉइलिंग पॉइंट पर जब लिक्विड गैस में बदलता है तो वह क्या होता है, वेपराइजेशन होता है। क्या होता है, वेपराइजेशन। ठीक, द प्रोसेस, इसको क्या लिख सकते हैं, the process, process in which, in which liquid change into gas, liquid change into gas at its boiling point. क्या, at its, its boiling point, its boiling point, ठीक है, at its boiling point the the process in which the liquid change into gas at its, अगर बॉइलिंग पॉइंट पर वह, अ, क्या बन रहा है, गैस बन रहा है तो वेपराइजेशन, और किसी भी टेम्परेचर पर हो रहा है तो इवेपोरेशन। क्या हो रहा है, इवेपोरेशन। ठीक, ये हमारा दो चीज होगा, थोड़ा सा हम हटेंगे, आप इसको नोट करेंगे। ठीक, नेक्स्ट अगला हमारा क्या है, अगला हमारा क्या है, सब्लिमेशन। क्या है, सब्लिमेशन। ध्यान से समझेंगे सब्लिमेशन क्या चीज है। सॉलिड अगर क्या करें, सॉलिड को हम हीट करें, सॉलिड को हम हीट करें तो क्या हो जाएगा, वो सब्लिमेशन क्या हो जाएगा, डायरेक्ट गैस में कन्वर्ट होता है तो प्रोसेस क्या कहलाता है, सब्लिमेशन। क्या कहलाता है, सब्लिमेशन। तो सब्लिमेशन क्या है, सब्लिमेशन वह चीज़ है, वह प्रक्रिया है जिसमें सॉलिड डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट होता है। यानी अगर हम टेम्परेचर किसी सॉलिड को दे रहे हैं और सॉलिड लिक्विड ना होकर डायरेक्ट गैस में बदल जा रहा है तो यह प्रोसेस हमारा क्या होता है, सब्लिमेशन होता है। क्या होता है, सब्लिमेशन होता है। ध्यान से समझेंगे वो क्या होता है, हमारा सब्लिमेशन होता है।
तो आप हेडिंग डालेंगे सब्लिमेशन। क्या हेडिंग डालेंगे? सब्लिमेशन। क्या डालेंगे? सब्लिमेशन। अच्छा, इसका टेम्परेचर से क्या लेना देना है? तो जैसे टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो हमारा गैसियस स्टेट क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। अच्छा, अगर प्रेशर की बात करें तो अगर हम इसको लिक्विड को अगर हम गैस में कर रहे हैं तो प्रेशर की बात करें तो जब प्रेशर डिक्रीज करेंगे तो क्या होगा? गैस ज़्यादा बनेगा। प्रेशर, हाँ, प्रेशर डिक्रीज करेंगे तो गैस ज़्यादा बनेगा, और प्रेशर क्या कर देंगे? इंक्रीज कर देंगे तो गैस कम बनेगा। यानी कि इसके बाद टेम्परेचर और प्रेशर का दोनों फर्क पड़ता है। देखो अगर हम हमारा क्या हो रहा, इस पर टेम्परेचर का क्या, टेम्परेचर बढ़ेगा तो जो है गैसियस स्टेट ज़्यादा होगा, और टेम्परेचर और प्रेशर का क्या है, अगर प्रेशर बढ़ेगा तो गैस क्या होगा? कम बनेगा, और प्रेशर, अ, क्या होगा? घटेगा तो गैस क्या होगा? ज़्यादा बनेगा। और सुनो, solid to gas, gas to solid वाले में प्रेशर का कोई लेना देना नहीं है। तो अब आप हेडिंग डालेंगे सब्लिमेशन। क्या हेडिंग डालेंगे? सब्लिमेशन। हेडिंग डालेंगे सब्लिमेशन। सब्लिमेशन क्या होता है? सब्लिमेशन क्या होता है? सब्लिमेशन वह प्रोसेस है जिसमें कोई सॉलिड बिना लिक्विड में कन्वर्ट हुए डायरेक्ट क्या हो जाए, गैस में हो जाए, उसे हम क्या कहते हैं? सब्लिमेशन। द प्रोसेस, ऐसे कहेंगे, the process, the process in which, in which any solid है, any solid directly change into, directly change into, change into gas without changing in liquid. क्या? विदाउट, विदाउट चेंज या विदाउट, हाँ, विदाउट चेंज इन लिक्विड, बिना लिक्विड में चेंज हुए क्या है, ये क्या होता है, डायरेक्ट क्या हो जाता है, डायरेक्ट गैस हो जाता है। और एग्जाम्पल जैसे हमारे पास आयोडीन होता है, कपूर होता है, आयोडीन आई टू है एग्जाम्पल के लिए, और हमारे पास क्या है, कपूर है। तो ये सब क्या होते हैं। और टेम्परेचर जैसे जैसे बढ़ाएंगे तो हमारा क्या होगा, सब्लिमेशंस क्या होगा, बढ़ जाएगा, प्रेशर से कोई लेना देना नहीं है। तो उसके बाद ये इस प्रोसेस का दूसरी चीज़ आ, हम बात करते हैं। अब देखो पहले तो हम क्या गए, यहाँ से यहाँ पहुँचे, यहाँ से यहाँ पहुँचे, फिर यहाँ से यहाँ पहुँचे। अब हम क्या करेंगे, रिवर्स गियर लगाएंगे। क्या लगाएंगे, रिवर्स गियर लगाएंगे। देखो ये क्या है, सब्लिमेशन है। क्या है, सब्लिमेशन है। अब हम क्या करेंगे, इधर से यहाँ से क्या करेंगे, सॉलिड जब हमारा क्या होगा, जब गैस हमारा क्या होगा, सॉलिड में आएगा। क्या होगा, अगर इधर जा रहा है तो ये हमारा क्या है, सब्लिमेशन है। क्या है, सब्लिमेशन है। और जब लौटेगा तो इधर से इधर आएगा तो ये क्या होता है, डिपोजिशन। क्या होता है, डिपोजिशन। अब आप ध्यान से समझो, जब गैस बिना लिक्विड में कन्वर्ट हुए डायरेक्ट सॉलिड में कन्वर्ट होता है तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, डिपोजिशन कहते हैं। क्या कहते हैं, डिपोजिशन कहते हैं। तो आप हेडिंग डालेंगे डिपोजिशन। क्या डालेंगे, डिपोजिशन। क्या डालेंगे, डिपोजिशन। डिपोजिशन क्या है, डिपोजिशन इज ए प्रोसेस। क्या, deposition is a process, deposition is a process in which in which gaseous state, या डायरेक्ट आप ऐसे भी लिख सकते हैं, gas change into solid. Gas क्या होंगे, सॉलिड में चेंज होंगे, उसे हम क्या कहते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, डिपोजिशन। क्या कहते हैं, डिपोजिशन। क्या कहते हैं, डिपोजिशंस। हम समझ रहे हैं कि आपके समझ में आ रहा होगा, ठीक है। हमारा क्या हो गया, डिपोजिशन। क्या हो गया, डिपोजिशंस। तो इसके बाद अगला जो हमारे पास क्या है, डिपोजिशंस। क्या है, डिपोजिशंस है। अब अब हम क्या करेंगे, अगर हमारा जो गैस है सॉलिड में ना बदल के वो क्या हो जाए, लिक्विड में हो जाए। क्या हो जाए, लिक्विड में हो जाए, तो इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, क्या, तब इस प्रोसेस को हम कहेंगे कंडेंसेशन। क्या कहेंगे, कंडेंसेशंस। तो इसको आप नोट कर लेंगे, थोड़ा सा हम हटेंगे, इसको वीडियो को आप रोक के नोट कर लिया करें। अगला हेडिंग डालेंगे कंडेंसेशन। क्या हेडिंग डालेंगे, कंडेंसेशन। कंडेंसेशन में क्या होगा, गैस क्या आएगा, लिक्विड में आएगा। क्या आएगा, लिक्विड में आएगा। ठीक है, गैस क्या आएगा, लिक्विड में आएगा। अगर टेम्परेचर हम कम करेंगे तो कंडेंसेशन ज़्यादा होगा, प्रेशर बढ़ा देंगे तो कंडेंसेशन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। क्या होगा, बढ़ जाएगा। ठीक, क्या करेंगे, कंडेंसेशन पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे, कंडेंसेशन। हेडिंग डालेंगे आप कंडेंसेशन।
Condensation. Condensation क्या होता है? Process in which gas change in liquid state या गैस चेंज इन लिक्विड। क्या प्रोसेस? कंडेंसेशन द प्रोसेस, क्या है ये? प्रोसेस है, प्रक्रिया है। The process in which, in which gas, क्या in which gas change, change into liquid. अगर गैस हमारा क्या हो रहा है, लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है, तो ये प्रोसेस गैस हमारा लिक्विड में हो रहा है, तो इधर से अगर ये जाएगा तो यही क्या हो जाएगा, कंडेंसेशन। क्या हो जाएगा, कंडेंसेशन। तो जब हमारा गैस लिक्विड में कन्वर्ट होता है तो यही क्या कहलाता है, कंडेंसेशन। क्या कहलाता है, कंडेंसेशन। और सुनो, अगर गैस डायरेक्ट सॉलिड में आता है तो इसको हम डिपोजिशन कहते हैं। क्या कहते हैं, डिपोजिशन। लेकिन अगर लिक्विड क्या हो जाए, लिक्विड सॉलिड में आए तो यह डिपोजिशन नहीं होता है, यह होता है Solidification. क्या होता है, Solidification होता है। क्या होता है, Solidification. अगर हमारा क्या है, गैस से सॉलिड हो तो डिपोजिशन, लिक्विड से सॉलिड हो तो Solidification. क्या कहते हैं, सॉलिडिफिकेशंस। तो अगला आप हेडिंग डालेंगे Solidification. क्या डालेंगे, Solidification. Solidification, Solidification क्या है प्यारे बच्चों? Solidification एक प्रोसेस है जिसमें लिक्विड क्या करता है, सॉलिड में आता है। टेम्परेचर घटाएंगे तो सॉलिड बढ़ेगा, क्या है, प्रेशर बढ़ाएंगे तो सॉलिड बढ़ेगा। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक आने के लिए क्या होगा, टेम्परेचर क्या होगा, घटाया जाएगा और प्रेशर क्या होगा, बढ़ाया जाएगा। इधर से इधर जाने में, ठीक है, टेम्परेचर बढ़ेगा। ज़्यादा उलझने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, जितना समझ में आ रहा है उसको समझते रहिए, धीरे धीरे आपके समझ में आ जाएगा। क्या है लिक्विड, क्या है, ठीक, डायरेक्ट हम ऐसे लिख दें, liquid change into, liquid change into, into solid. क्या, लिक्विड चेंज इनटू सॉलिड। ठीक है, इतना समझ में आया। और एक बात आप हमेशा रखेंगे कि ये जो प्रीपोजिशन होता है हमेशा अपने बाद नाउन लेता है। क्या लेता है, नाउन लेता है। तो अगर प्रीपोजिशन के बाद अगर नाउन आप नहीं दे रहे हैं तो क्या होगा, सेंटेंस गलत हो जाएगा। तो ये क्या है, प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद नाउन आएगा। तो ठीक है, आप हमेशा याद रखेंगे टू दी पॉइंट्स। ये क्या है, प्रीपोजिशन है, ये हमारा नाउन है। ठीक, तो ये क्या होता है हमारा लिक्विड जब सॉलिड में कन्वर्ट होता है, क्या होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, Solidification कहते हैं। क्या कहते हैं, Solidification कहते हैं। ये हमारा हो गया can matter change its state. क्या, can matter change its state. अब इसके बाद हमको क्या पढ़ना है, इसके बाद हमको पढ़ना है फैक्टर अफेक्टिंग द Evaporation. क्या फैक्टर अफेक्टिंग द Evaporation पढ़ना है, और क्या पढ़ना है, और उसके बाद थोड़ा कुछ और बचा हुआ है इसमें, तो इसकी हम एक वीडियो और लाएंगे तब ये ख़त्म हो जाएगा अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए। तो वीडियो लंबी हो जाती है इसलिए हम इसको यहीं रोक दे रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक किया करो, शेयर किया करो, और जो भी आपका रिस्पांस रहे आप कमेंट जरूर किया करो। और क्या है, उस पर घंटी के बटन को दबा लो ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, पढ़ाई करते रहिए प्यारे बच्चों।